उंगलियों के नाम खोलेंगे आपकी किस्मत के राज, जानिए कैसे होगी तरक्की। हस्तरेखा विज्ञान के अनुसार इंसान की उंगलियों के आकार, प्रकार और बनावट से उनकी किस्मत से जुड़ी हर बात का पता लगाया जा सकता है। आइए जानते हैं कि उंगली की बनावट क्या-क्या दर्शाती है। आगे बढ़ने से पहले मित्रों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही रोचक भरी जानकारी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं सुरभि पौराणिक आपका हमारे चैनल पर स्वागत करती हूँ। चलिए शुरू करते हैं। इंसानी शरीर की रचना कुछ अलग तरीके से हुई है। उसके हर अंग से जुड़े कुछ राज पता चल जाते हैं। कहते हैं कि इंसानों के विचारों में किस गुण की प्रधानता है, यह उनकी उंगलियों से पता चल जाता है। हस्तरेखा विज्ञान के अनुसार इंसान की उंगलियों के आकार, प्रकार और बनावट से उनकी किस्मत से जुड़ी हर बात का पता लगाया जा सकता है। किसी व्यक्ति की कनिष्ठा, अनामिका, मध्यमा, तर्जनी और अंगूठे से भी बहुत कुछ समझा जा सकता है। आइए जानते हैं कि उंगलियों के अध्ययन से जीवन का रहस्य। नंबर एक, कनिष्ठा उंगली। हाथ की सबसे छोटी उंगली को कनिष्ठा उंगली कहते हैं। ये उंगली आपकी आर्थिक स्थिति और आपके बुद्धि के स्तर के बारे में बताती है। उंगली जितनी लंबी होगी, व्यक्ति उतना ही बुद्धिमान होगा और कार्य क्षेत्र में उच्च पद को प्राप्त करेगा। लेकिन अगर ये उंगली टेढ़ी मेढ़ी और छोटी है तो व्यक्ति को जीवन में उतार चढ़ाव झेलने पड़ते हैं और कई बार ये लोग अपने निर्णयों की वजह से फंस भी जाते हैं। इसलिए जल्दबाजी में ये लोग कोई भी फैसला न लें। उपाय, कनिष्ठा उंगली अगर गड़बड़ है तो गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें और हर दिन उनकी पूजा करें। इससे जीवन में चल रही काफी दिक्कतें समाप्त हो जाएंगी। नंबर दो, अनामिका उंगली। अनामिका उंगली जिसमें आमतौर पर सगाई की अंगूठी पहनाई जाती है, इस उंगली से व्यक्ति की भावनाएं, सेहत और नाम तथा यश को देखा जाता है। इस उंगली का लंबा होना व्यक्ति को क्रोधी और दुस्साहसी बना देता है। ये उंगली मध्यम आकार की हो तो उत्तम होता है। ये उंगली अगर लंबी हो तो जीवन में व्यक्ति में सफलता प्राप्त करता है। उपाय, अगर ये उंगली गड़बड़ हो तो रोज सूर्य को जल अर्पित करें और सूर्य देव की प्रार्थना करें। नंबर तीन, मध्यमा उंगली। हाथों के बीचों बीच की उंगली जो सबसे लंबी होती है उसे मध्यमा उंगली कहते हैं। इस उंगली से व्यक्ति के काम करने की क्षमता, शिक्षा, रोजगार यह सब देखा जाता है। यह उंगली जितनी लंबी और सीधी होगी, व्यक्ति उतनी ही तेजी से करियर में उन्नति करेगा। लेकिन अगर ये उंगली टेढ़ी मेढ़ी या अनामिका उंगली से छोटी है तो इन लोगों को करियर में बहुत संघर्ष करना पड़ता है। अगर इस उंगली पर तिल है तो व्यक्ति परेशानियों से घिरा रहता है। इस उंगली में तिल हो तो व्यक्ति को जीवन में दुर्घटनाओं का भी सामना करना पड़ता है। उपाय, इस उंगली के गड़बड़ होने पर इसमें एक लोहे का छल्ला धारण करें।
नंबर चार, तर्जनी उंगली। अंगूठे के ठीक बगल वाली उंगली तर्जनी उंगली कहलाती है। ये व्यक्ति का आध्यात्मिक विकास और नेतृत्व करने की क्षमता बताती है। ये उंगली लंबी और सीधी है तो व्यक्ति जीवन में विशेष उन्नति करता है। तर्जनी उंगली अगर अनामिका उंगली के बराबर हो तो व्यक्ति धूर्त और चालाक होता है। इस उंगली के बारे में लोगों की ऐसी धारणा बनी हुई है कि अगर इस उंगली से पेड़ों, फलों और पौधों की तरफ इशारा किया जाए तो पेड़, फल और पौधे खराब हो जाते हैं। इस उंगली से ब्रश करना भी मना होता है क्योंकि इस उंगली में बहुत शक्ति होती है। इस उंगली से ब्रश करने पर दांतों में दर्द की समस्या हो सकती है। यह उंगली बताती है कि व्यक्ति आध्यात्मिक रूप से कितना ज़्यादा ताकतवर है। उपाय, तर्जनी उंगली में सोना पहनने से व्यक्ति को बाधाओं से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही रोचक भरी जानकारी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।